नमस्कार, लोकसभा चुनाव से जुड़ा CapitalTV का खास शो 24 करण विपक्ष बेदम देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले भव्य राम मंदिर का उद्घाटन बीजेपी के लिए बड़ी सफलता है, जिसको लेकर विपक्ष बेदम नजर आ रहा है। और नतीजा ये है कि राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा की तारीख जैसे जैसे नजदीक आ रही है, विपक्ष बौखला रहा है। आज तो राहुल गांधी के करीबी सैम पित्रोदा ने भी राम मंदिर को लेकर अपनी नाराजगी खुलकर सबके सामने रख दी। उन्होंने कहा कि आज देश की राजनीति में राम मंदिर राष्ट्रीय मुद्दा है, बेरोजगारी और महंगाई पर भी बात होनी चाहिए। तो रोजगार का बहाना बनाकर आस्था पर क्यों निशाना साधा जा रहा है, बताएंगे आपको। साथ ही कल का दिन कांग्रेस पार्टी के लिए बड़ा अहम है। कल कांग्रेस अपना 138वां स्थापना दिवस मनाएगी। इस मौके पर पार्टी नागपुर में अपनी mega rally Hain Tayyar Hum के साथ लोकसभा चुनाव के लिए अपने अभियान की शुरुआत भी करेगी, जिसमें खड़गे समेत तमाम कांग्रेस के बड़े नेता शामिल होंगे। पर सवाल यह है कि क्या इस रैली में विपक्षी गठबंधन के नेताओं के चेहरे नजर आएंगे? तो आज इसी पर चर्चा करेंगे। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं CapitalTV के editor in chief doctor Manish Kumar और एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। सर, आप दोनों का ही बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
धन्यवाद।
शुरुआत राम के नाम के साथ करते हैं। जैसे जैसे तारीख नजदीक आ रही है, राजनीति भी शुरू हो गई है, लेकिन उद्घाटन को लेकर कांग्रेस पार्टी के अंदर इतनी बेचैनी और बौखलाहट क्यों देखी जा रही है?
देखिए, कांग्रेस पार्टी बाकायदा एक रणनीति के तहत सैम पित्रोदा को मीडिया के सामने लेकर के आती है। कौन है सैम पित्रोदा, कौन जानता है? वो कोई ट्वीट कर दे, कोई कुछ कर दे, वो नेशनल न्यूज थोड़ी हो सकता। बाकायदा इस स्टोरी को प्लांट किया गया है, सैम पित्रोदा से यह बयान दिलवाया गया है कि हम नहीं जाएंगे, हम वहां नहीं जाएंगे, सोनिया गांधी नहीं जाएगी, खड़गे नहीं जाएंगे, अधीर रंजन चौधरी। कांग्रेस पार्टी इस समारोह का, इस राष्ट्रीय पर्व का विरोध करेगी। लेकिन बिल्ली के गर्दन में घंटी बांधेगा कौन? राहुल गांधी कह दे या कोई राष्ट्रीय प्रवक्ता के जरिए ये बयान दे दे तो अभी मीडिया उसके पीछे पड़ जाए कि कांग्रेस पार्टी मंदिर विरोधी है, राम विरोधी है, सनातन विरोधी है, हिंदुत्व विरोधी है। ये बैकलैश तो होगा। तो आप क्या करते हो, ऐसे शुतुरमुर्गों को बाहर करते हो जिससे कांग्रेस पार्टी आइडेंटिफाई। ये मत भूलिए, ये इंटरनेशनल कांग्रेस का अध्यक्ष है, राहुल गांधी का गुरु है सैम पिट्रोडा, ओवरसीज कांग्रेस का वो प्रेसिडेंट है। वो जो लंदन, न्यूयॉर्क, देश विदेश वो जाते हैं, ये सैम पिट्रोडा ही सारा कुछ बाहर का जॉर्ज सोरोस और सबका नेटवर्क को संभालता है। He is an important person, there is no doubt about it. लेकिन उससे बुलवाया गया है कि ताकि आप अपना काम भी कर दें। बेरोजगारी और महंगाई की वजह से हम नहीं जा रहे हैं।
और बेरोजगारी और महंगाई का मुद्दा राहुल गांधी भी बार बार उठा रहे हैं।
और, और बार-बार आप समझिए क्या स्ट्रेटजी है, वो हिंदू नहीं है। मतलब कोई हिंदू लीडर आकर के सामने कहा है दिग्विजय सिंह, ढूंढो उसको, ढूंढना चाहिए। कहा ये खड़गे और खड़गे का बेटा जो सनातन को खत्म करना चाहते हैं, उनसे बयान दिलवाने में दिक्कत हो रही है। तो ये बहुत, एक तो आपको नहीं जाना है, कलेजा ठोक के मीडिया के सामने आओ, ये कहो कि मैं नहीं जाऊंगी। राहुल गांधी को कहना चाहिए कि हम नहीं जाएंगे, हम विरोध करते आए हैं, हम आज भी विरोध कर रहे हैं इसका। कायरों की भांति आप इस सैम पिट्रोडा तो किसी किसी को आप सामने ला करके खड़े कर दे रहे हो कि ताकि कोई आदमी इसके ऊपर सवाल ना खड़ा करे, उससे कोई पॉलिटिकल बैकलैश ना हो जाए। भाई राहुल गांधी की हिम्मत है तो वो कह के बताए कि उसकी मम्मी नहीं आएगी क्योंकि वो क्रिश्चियन है। सैम पिट्रोडा को आगे करके कांग्रेस पार्टी ये गंदा खेल खेल रही है, ये जनता को बेवकूफ नहीं बना सकते ऐसे।
जी, लेकिन सर कल ये खबर सामने आई थी कि अधीर रंजन चौधरी ने न्योता स्वीकार कर लिया है, वो जाएंगे अयोध्या, लेकिन अब इस तरह का बयान सैम पित्रोदा की तरफ से आना, क्या कांग्रेस पार्टी कंफ्यूज्ड है या कोई रणनीति बनाई जा रही है?
देखिए, कांग्रेस पार्टी के पास रणनीति तो कुछ नहीं है।
जी।
अगर रणनीति होती तो कांग्रेस इस गर्त में गिरी हुई नहीं होती।
हम्म।
लेकिन समस्या भगवान श्री राम से है, हिंदुओं से है, जो कांग्रेस 1947 के बाद से एक बड़ी कॉन्स्पिरेसी करते रही है। अभी सैम पित्रोदा बोले या फिर राहुल गांधी या फिर कांग्रेस के सारे नेता या विपक्ष के नेता बोले कि भगवान श्री राम मुद्दा नहीं है, मंदिर मुद्दा नहीं है, बेरोजगारी और महंगाई मुद्दा है। अच्छी बात है, बेरोजगारी महंगाई मुद्दा है, लेकिन विपक्ष का कोई नेता खड़ा होकर क्या यह बोल सकता है कि राम मंदिर का कार्य चल रहा है, उद्घाटन हो रहा है, तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने विकास की परियोजनाओं का काम रोक दिया, या देश के विकास के लिए किए जाने वाले कोई काम रुक रहे हैं?
हम्म।
विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर कहां हैं? रूस में। रूस के साथ पैक्ट हो रहा है, राजनाथ सिंह कहाँ है? सेना के साथ मुलाकात कर रहे हैं। ये जो घटनाएं घटी है अभी रेड सी में, उस पर चर्चाएं कर रहे हैं। कोई ऐसा काम है जो उसके कारण रुका हुआ है और न रुकेगा। लेकिन समस्या क्या है कि इन लोगों ने सैंतालीस के बाद से एक योजना पर काम किया कि कभी भी हिंदुस्तान के अंदर हिंदुओं की चर्चा न होने दो। हिंदुओं की चर्चा जब हो तो उसको ऊपर से कंबल डालो किस बात का कि रोजगार चाहिए, बेरोजगारी है, महंगाई है, देश की समस्याएं हैं, गरीबी है, इन समस्याओं को उठाकर हिंदुओं की बात को दबा दो। आज यही हो रहा है। इन लोगों ने कोशिश की थी, अब फिर से कोशिश कर रहे हैं। अगर यही चलता रहा तो राहुल गांधी से सवाल किया जाएगा कि चुनाव के समय तिलक लगाकर मंदिर में पूजा करने क्यों जाते हो? ये तो मुद्दा है नहीं, लेकिन ये मुद्दा है और इस मुद्दे पर कांग्रेस ऐसे पिछड़ चुकी है कि इस बार दहाई आंकड़ा पार कर ले, यही बड़ी मुश्किल बात।
लेकिन खबरें तो ये चल रही है कि अब कांग्रेस पार्टी ने रणनीति बना लिया है, कल एक मेगा रैली होनी है जिसका एक थीम रखा गया है, हम तैयार हैं। क्या कुछ है कांग्रेस पार्टी की तैयारी?
भाई तैयारी कहाँ है ये बता दो। तैयारी तो तब होती है कि जब आप उम्मीदवार खड़े कर दो। आप अभी एक गठबंधन के बारे में बातचीत कर रहे हो, गठबंधन बना नहीं है अभी, नथिंग इज ऑन पेपर, सब कुछ आइडिया के स्तर पे है। कौन है तुम्हारा लीडर, तैयार कैसे हो गए? कौन है तुम्हारे उम्मीदवार, कितने राज्यों में कितने तुम्हारे उम्मीदवार खड़े होंगे ये संख्या नहीं मालूम है, और हम तैयार हैं। नीति क्या होगी ये मालूम नहीं, लेकिन हम तैयार हैं। कम्युनिस्टों के साथ तुम्हारा क्या रिश्ता रहेगा, केरल के अंदर में क्या रिश्ता रहेगा, त्रिपुरा के अंदर क्या रिश्ता रहेगा, बंगाल के अंदर, लेकिन हम तैयार हैं। अरविंद केजरीवाल के साथ तुम्हारा क्या अंडरस्टैंडिंग है पंजाब में, दिल्ली में, लेकिन हम तैयार हैं। यूपी में अखिलेश यादव के साथ तुम्हारा क्या सेटिंग गेटिंग चल रहा है, लेकिन हम तैयार हैं। ये बेसिकली मैं बार बार कहता हूं, कांग्रेस पार्टी ने क्या किया है, ये जेएनयू से कुछ थर्ड ग्रेड हिंदी डिपार्टमेंट के लोगों को हायर कर लिया है। ये जो है ना वो तुकबंदी बनाते रहते हैं, लाइन देते रहते हैं, जुमला। इनको लगता है कि ये जुमला दे देने से, अब बताइए क्या न्याय यात्रा, पता पता नहीं। एक तो भारत जोड़ो से भारत तोड़ो हो गया, तो वो डर गए कि ये भारत जोड़ो से भारत तोड़ो हो गया, ये टुकड़े टुकड़े गैंग कहीं ना कहीं घुसा देता है बीजेपी वाला, तो ये लोगों ने अपना सब कुछ स्टैंड जो है वो बदल लिया।
जी, न्याय यात्रा पे चर्चा करेंगे, लेकिन सर कल जो रैली होनी है क्या उसमें विपक्ष का कोई चेहरा नजर आएगा? किसी को इनविटेशन गया होगा क्या?
ये कांग्रेस के लिए बड़ी शर्म की बात है, क्योंकि शुरू से जब भी इंडी अलायंस की बैठकों की शुरुआत हुई, पटना में, बेंगलुरु में, मुंबई में, लेकिन किसी भी जगह पर इस बात के लिए हामी नहीं किसी ने भरी कि हम ज्वाइंट रैली करेंगे। कांग्रेस ने खूब प्रयास किया, कई डेट तारीख आई, उसके बाद जगहों को के लिए डिसाइड भी किया जाना था, लेकिन हुआ नहीं। कांग्रेस अब तैयारी की बात की रही कर रही है। जैसा डॉक्टर साहब ने कहा, बहुत सही बात है, हम तैयार हैं, लेकिन उससे पहले या पीछे जोड़ देना चाहिए कि हम हार के लिए तैयार हैं।
जी।
जीत की तो कोई संभावना ही नहीं है कांग्रेस के लिए, ये तैयारी हार की है। और इन लोगों ने नागपुर को चुना कि हम वैचारिक संघर्ष के दौर में जा रहे हैं, विचारधारा का संघर्ष है, नागपुर आरएसएस का मुख्यालय, वहां से हम पूरे हिंदुस्तान के लोगों को वैचारिक संघर्ष की बात बताएंगे कि हम किसके साथ हैं, सेकुलरिज्म के साथ हैं। मतलब नागपुर से आप हिंदुस्तान को नहीं बल्कि हिंदुस्तान के केवल मुसलमानों को खुश करने का संदेश दे सकते हो। ये क्षेत्रीय पार्टियों के साथ इनका संघर्ष है। क्यों कांग्रेस ने पटना को नहीं चुना या उत्तर प्रदेश में नहीं चुना, या फिर दिल्ली में ही मेगा रैली कर लेते?
जी,
यहां पर आपके लिए सारी अनुकूल स्थितियां हैं। सबसे बड़ी समस्या तो यह थी कि इंडी अलायंस के दूसरे पार्टनर्स के स्टेट में ये जा नहीं सकते, बंगाल में नहीं जा सकते, बिहार में नहीं जा सकते, झारखंड में नहीं जा सकते। अब जाएंगे कहां? उन जगह पर जहां से पहले से इनके अलायंस पार्टनर हो। उद्धव ठाकरे और शरद पवार तो इनके साथ गठबंधन में है, वो विरोध तो नहीं करेंगे, सरकार भारतीय जनता पार्टी के है, उसके खिलाफ ये बोल सकते हैं। तो ये जो रैली है, हम तैयार है नहीं, हम हार के लिए तैयार हैं, ना कोई विचारधारा है, ना कोई मुद्दा, ना कोई एजेंडा, लेकिन जरूरी ये है कि ये दिखाने की कोशिश करें कि कम से कम हम एक रैली तो कर रहे हैं, दूसरे लोग तो हमारे साथ आ नहीं रहे रैली के लिए, तो हम ही अकेले रैली कर लेते हैं। सोनिया गांधी जो बोल नहीं पाती है, मल्लिकार्जुन खड़गे जो बोलते हैं तो तीन सेंटेंस के बाद एक पूरा गलत सेंटेंस ही बोल देते हैं। तो इन लोगों के साथ ये रैली करने जा रहे हैं महाराष्ट्र से।
लेकिन सर, विपक्ष का बार बार कहना है कि हम एकजुट हैं, इंडिया अलायंस बनाया गया है, तो क्या इसमें उद्धव ठाकरे को न्योता नहीं भेजना था? बाकी नेताओं को भी तो न्योता भेजना था, इसकी तो कोई खबर ही नहीं है।
वो जाते ही नहीं। अगर हो सकता है कुछ सिनारियो चेंज हो जाए, इन लोगों पर भरोसा नहीं है। उद्धव ठाकरे जो मानसिक स्थिति में है या शरद पवार जिस मानसिक स्थिति में चल रहे हैं, इन लोगों पर अब कहा ही नहीं जा सकता कि हर 10 सेकंड के बाद इनके दिमाग में क्या आएगा, फ्लैक्चुएट करेगा। लेकिन फिर भी ये कांग्रेस का प्रोग्राम बनाया गया, इन लोगों को बुलाया जाएगा तो इसका मतलब है उद्धव ठाकरे जाते हैं तो वो अपना 20-25% वोट गिरा देंगे, क्योंकि कांग्रेस की जो रैली होगी, नागपुर में रैली होगी तो आरएसएस का विरोध किया जाएगा। ये हिंदुओं का विरोध करेंगे, हिंदुत्व का इनडायरेक्टली विरोध करेंगे सेकुलरिज्म की बात करके। तो कांग्रेस की ये नियति है। अब इस पर फैसला कुछ समय में धीरे धीरे आएगा।
जी, भारत न्याय यात्रा नाम दिया गया है, लेकिन कांग्रेस पार्टी तो कह रही है कि हम तैयार हैं। क्या राहुल गांधी तैयार हैं?
देखिए, न्याय यात्रा के बारे में मैं डिटेल पढ़ रहा था, ये किस तरह की यात्रा है। आपको कहना चाहिए कि भाई कोई कार रैली निकाल रहे हैं। 67 डेज 6200 किलोमीटर्स, ये कांग्रेस पार्टी ने बताया है। तो ऑन एवरेज, वैसे सैटरडे संडे वो चलते नहीं है, उनको हवाई जहाज पकड़ के वापस कहीं दिल्ली में आना पड़ता है रिलैक्स करने के लिए। तो अगर उस हिसाब से भी मान लें तो 67 डेज में अगर आप काट छाट कर ले तो ऑन एवरेज 100 किलोमीटर की यात्रा, 100 किलोमीटर बीच में पब्लिक रैली भी है, बातचीत भी है, खाना पीना भी है। ये किस तरह की यात्रा है? 2 किलोमीटर पैदल चलना, वीडियो बन जाना, मीम्स बना देना और कह देना शेर आया शेर आया। ये किस तरह की रैली करना ये लोग चाह रहे हैं। और टाइमिंग देखिए, सारी दुनिया रैलीज कर रही होगी, प्रचार प्रसार चल रहा होगा और राहुल गांधी और उसके चमचे ये सब राहुल गांधी के जय जयकार में उसकी रैली के पीछे पीछे चलते रहेंगे। मध्य प्रदेश में रैली, राजस्थान में रैली, छत्तीसगढ़ में भी जाओगे, उत्तर प्रदेश भी जाओगे, बिहार में जाओगे, क्या कर लोगे वहाँ भाई? कोई फायदा होना है? एक सीट का भी कोई इंक्रीज होना है? कोई दिखता है? कोई नजर आ रहा है? कुछ नजर नहीं आ रहा है। आई थिंक कांग्रेस पार्टी के अंदर जो डिसीजन मेकर्स हैं वो बस और बस राहुल गांधी की चमचागिरी में उसके जय जयकार में लगे हुए हैं कि बड़ा बढ़िया आपका इमेज बदल गया था भारत जोड़ो यात्रा में, एक बार फिर से हमको यात्रा निकालना चाहिए, वो गेम चेंजर होगा। कांग्रेस पार्टी अपना सर दीवार पे मार रही है और लहूलुहान होगा राहुल गांधी।
जी सर, आप दोनों का बहुत बहुत धन्यवाद।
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 तो एक तरफ आज कांग्रेस पार्टी ने भारत जोड़ो यात्रा के बाद राहुल गांधी की भारत न्याय यात्रा की घोषणा भी कर दी है। ये यात्रा 14 जनवरी से मणिपुर से शुरू होकर 20 मार्च को मुंबई में खत्म होगी। तो वहीं कल से कांग्रेस पार्टी अपने चुनावी अभियान की भी शुरुआत करने जा रही है। Hain Tayyar Hum रैली का कल आयोजन किया जाएगा जो कि नागपुर में होगा। हालांकि इस पर बीजेपी ने भी चुटकी ली है। बीजेपी के नेता कह रहे हैं कि कांग्रेस का है तैयार हम तो हम भी नहीं है कुछ कम, क्योंकि हमारे में है बहुत दम। और वाकई में बीजेपी के इस दम को देखकर विपक्ष बेदम नजर आ रहा है। तो आप अपनी राय कमेंट कर जरूर लिखें। देखते रहिए capital TV. नमस्कार।